नमस्कार दोस्तों, आइए देखते हैं कि कल मार्केट कैसे कामकाज कर सकती है, लेकिन उससे पहले डिस्क्लेमर, वीडियो खाली एजुकेशनल और लर्निंग पर्पस के लिए है। मेरी तरफ से कोई भी बाय सेल कॉल रिकमेंडेशन नहीं है। कुछ भी खरीदने बेचने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र की मदद ले लीजिएगा, क्योंकि आपको होने वाले प्रॉफिट लॉस के लिए मैं या मेरा चैनल किसी भी तरह से जिम्मेवार नहीं है। दोस्तों, डाटा जो है आज का थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, आ, समझ नहीं आ रहा क्योंकि मंथली एक्सपायरी है, कल मार्केट किसी भी तरफ घुमाई जा सकती है। रिटेलर ने कॉल भी खरीदी है, पुट भी खरीदी है, अच्छे खासे स्टॉक फ्यूचर जो इंडेक्स फ्यूचर माइनस किए हैं, नंबर कम किया और स्टॉक फ्यूचर में भी अपना नंबर कम किया है। और वहीं F I I bullish position लेके गए हैं, एक बार फिर से प्रास भी बुलिश पोजीशन लेके गया है और डी I I भी बुलिश पोजीशन लेके गए हैं। तीन प्लेयर बुलिश हैं और एक प्लेयर बीरिश है। अब आप यहाँ पे देखिए, रिटेलर नंबर अच्छा खासा कम किया, तो मात्र इसके पास तेरह हज़ार कंट्रैक्ट रह गए हैं। डी I I ने भी, इसने जो माल दिया वो आज तीनों प्लेयर ने मिल बांट के खाया और इसी ने इसी सहायता दी जो मार्केट को ऊपर लाने की। नंबर प्रॉस का कम हुआ, पंद्रह हज़ार कंट्रैक्ट हैं। एफ आई आई ने नंबर बढ़ा दिया, फोर्टी सेवन थाउजेंड कंट्रैक्ट हैं। D I I forty five thousand contract रह गए हैं जो इन्होंने बेचे हैं और क्लाइंट के पास मात्र तेरह हज़ार कंट्रैक्ट रह गए हैं। एक ही दिन में इसने जो है पूरे का पूरा जो है अपना नंबर कम कर दिया और अच्छा खासा काम किया। और कॉल्स में भी देखिए, आप इसको लास्ट बुक करेंगे या क्या बोलेंगे वो आप खुद भी डिसाइड कर सकते हैं, लेकिन कॉल में उतना विश्वास इसको नहीं था आज भी जितना पुट में था। आप देख सकते हैं सिक्सटी एट थाउजेंड कंट्रैक्ट इसके पास जो है अभी रह गए हैं, बाकियों में जैसे भी लास्ट बुक करना था वो कर चुके हैं। लेकिन कुछ प्लेयर ऐसे भी हैं जिनको लग रहा है कि अभी उनको मौका मिल सकता है शायद कल, अब मिलेगा या नहीं मिलेगा वो ऑप्शन चेन से देखने की कोशिश करेंगे। डी I I number में चेंज नहीं है। एफ आई आई एक लाख सत्ताईस हज़ार चार सौ सात कंट्रैक्ट हैं। काल में आज इन्होंने भी कुछ खास नहीं किया, ये सिर्फ लेके बैठे हैं, इनकी किस्मत से इनको मुनाफा मिल रहा है जो प्रास और क्लाइंट्स की बेवकूफ़ी की वजह है। और प्रास फिफ्टी नाइन थाउजेंड कंट्रैक्ट ये भी राइट करके गए हैं। पुट में तकरीबन साठ हज़ार के लगभग कंट्रैक्ट जो है रिटेलर आज लेके गए हैं। डी I I ने भी नंबर बढ़ाया है, पच्चीस हज़ार दो सौ कंट्रैक्ट इनके पास हैं। एफ आई आई एक लाख अठारह हज़ार नौ सौ चौवन कंट्रैक्ट इनके पास हैं और प्रास ने अच्छा खासा नंबर बढ़ाया है, दो लाख से ऊपर कंट्रैक्ट इन्होंने जो है राइट किए हैं। कल ये कोशिश करेंगे जितना माल इन्होंने बेचा है सबको जीरो करने का, लेकिन कल क्या इनकी दुनाई हो सकती है उसका एक रीज़न है कि एफ आई आई के पास भी जो है पुट है जो इसने बेची हुई है, जो प्रास ने बेची है। तो अगर एफ आई आई अगर चाहेंगे, क्योंकि ये तीन चार दिनों से जो है मार्केट लगातार ऊपर आ रही है और क्या एफआईआई अपनी पुट्स में लॉस बुक करेंगे, ये एक इंटरेस्टिंग चीज़ है। तो इसी बेसिस पे क्या मार्केट कल ऊपर से नीचे की तरफ आएगी, आएगी तो कितनी आएगी, ये आपको जो है लाइव मार्केट पे नज़र रखनी पड़ेगी। डाटा कैसे फॉर्म होता है, जैसे डाटा तीन दिनों से फॉर्म हो रहा है, अगर रिटेलर ने ऐसे ही पुट पे अपना कल भी विश्वास प्रकट किया, दो ढाई तीन लाख कंट्रैक्ट खरीद लिए जो ये बेचते गए पूरा दिन, तो फिर तो पुट्स को जीरो होने से कोई नहीं रोक सकेगा। वहीं स्टॉक फ्यूचर में कोई किसी भी कैंप में कोई बड़ी मेजर चेंज नहीं है, सिवाय इसके कि प्रॉस ने स्टॉक फ्यूचर में अपना नंबर और कम किया है, एफआईआई ने सरप्राइजिंगली नंबर बढ़ाया है, अब एक लाख इक्यासी हज़ार तक पहुंच गए हैं और क्लाइंट्स रिटेलर्स छः लाख के लगभग पहुंचते हुए नजर आए हैं। अब दोस्तों चलते हैं दूसरे पैरामीटर्स की तरफ और देखने की कोशिश करते हैं कि कल मार्केट कैसे कामकाज कर सकती है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि वैसे तो यूएस मार्केट नेगेटिव कामकाज करी है, लेकिन एस एंड पी और नासदाक जो है हल्के से हरे निशान में है और हमारी एस जी एक्स निफ्टी वो भी जो है डे हाई के आसपास कामकाज करी है। अब डाटा से आपने देख लिया कि क्यों कामकाज करी है और कल एक नया गैप अप मिल जाए तो इसमें भी आपको हैरानी नहीं होनी चाहिए। वहीं यूएस मार्क यूरोपियन मार्केट भी अभी जो है हरे निशान में ही कामकाज कर रही हैं और बाकी वर्ल्ड मार्केट का भी यही हाल है। आज हमारी मार्केट जो है वो पॉजिटिव बंद हुई है और जितनी ज़्यादा बढ़त ली है वो बाकी एशियन मार्केट के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा थी। क्यों थी? रीज़न अब आपने देख लिया। अब एफआईआई आज कैश में बाइंग करके गए हैं और डीआईआई ने भी थोड़ी सी बाइंग ही की है, तो सेलिंग जो है हमारे रिटेलर करते हुए नज़र आए हैं। अब यहाँ पे आप आइए एक बार ऑप्शन चेन पे, बैंक निफ्टी तकरीबन थर्टी थ्री एट हंड्रेड के लेवल पे क्लोजिंग दी है। आप देखिए यहाँ पे कुछ नहीं दिखाई दे रहा, यही एनएसई की साइड की दिक्कत है। तो फिर भी हम तैंतीस आठ सौ पे चल के देखते हैं कि क्या कामकाज हुआ है। आप दोस्तों देख सकते हैं कि तकरीबन पच्चीस हज़ार कंट्रैक्ट यहाँ पे है, जिसमें से इक्कीस हज़ार आज जुड़े हैं। ग्यारह हज़ार तीन सौ सत्तर कंट्रैक्ट, जिसमें से तकरीबन ग्यारह हज़ार कंट्रैक्ट आज जुड़े हैं। तैंतीस हज़ार पे इक्यावन हज़ार पाँच सौ पैंतालीस, जिसमें से पैंतीस हज़ार आज के आज जुड़े हैं। और यहाँ पे ही नहीं है, आप देखिए कि दूर दूर तक जहाँ तक आपकी नज़र जा रही है, जैसे चौदह सौ चौंतीस कंट्रैक्ट थे जिसमें से तेरह सौ आज जुड़े हैं, सत्ताईस सौ दस कंट्रैक्ट जिसमें से पच्चीस सौ दस आज जुड़े हैं, मतलब यहाँ पे मात्र दो सौ थे 200 की जगह ये कितने हो गए? सत्ताईस सौ, जिसमें से पच्चीस सौ अठारह आज ही आज जुड़े हैं। यही हाल आप देखिए थर्टी थ्री सेवन हंड्रेड पे six thousand seven hundred forty three contract, जिसमें से तकरीबन सिक्सटी सिक्स फिफ्टी टू आज ही जुड़े हैं। तो ये सारी दिक्कत किस वजह से हुई है? ये जो डेली रिटेलर आता है, पुट खरीद के बैठ जाता है, ये सारी दिक्कत उससे हो रही है। काल वो राइट करता जा रहा है, जो बड़े प्लेयर्स उठा रहे हैं, और पुट में वो खुद बाई करता जा रहा है। तो अब कल की रेंज क्या रह सकती है? रेंज जो देख रहा हूँ, जो समझ में आ रही थी, थोड़ा डर भी लग रहा है अब देख के। ये इसीलिए मैंने बोला था कि बड़े प्लेयर्स के साथ किसी भी तरह से जो है मैस मत करना, दो तीन दिन दूर रहो तो वो भी आपके लिए अच्छा ही रहता। अगर जिसने पुट में किस्मत आजमाने की कोशिश की, वो यहाँ पे एक बार नज़र मारी है, मतलब चौंतीस आठ सौ के लेवल पे राइटिंग होती हुई नज़र आई है मुझे। सिर्फ ये थोड़ी सी सिचुएशन एक मुझे डाइसी लग रही है। चौंतीस नौ सौ पे भी हल्के से किसी ने जो है अपना माल बेचने की कोशिश की है। पैंतीस तीन सौ पे भी देखो, यहाँ पे भी आपको राइटिंग नज़र आ रही है। हर जगह कंट्रैक्ट चाहे थोड़े थोड़े हैं, लेकिन यहाँ पे राइटिंग हुई है। और बड़ी बात नहीं कि अगर गैप अप करके मार्केट को ऊपर की तरफ ही रखा जाए, लेकिन रेंज क्या रह सकती है? कल एक्सपायरी है, एक्सपेक्टेड तो मैं आज भी कर रहा था कि आफ्टरनून में एक डिप आना चाहिए था, जो नहीं आया। रीज़न सिर्फ उसका ये है कि जो एडिशन है पुट में, ये अनएक्सपेक्टेड एडिशन है, लेकिन जिन्होंने पुट राइट की हुई है, जो पुट बेच के गए हैं, उनको कवरिंग भी करनी है। तो ऐसा हो सकता है कि कल एक बार पुट को फिर से सस्ता किया जाए और उसके बाद जो है पुट्स को दौड़ाया जाए। सारा डिपेंड करता है कि मार्केट की ओपनिंग कैसे होती है। जो ऊपर के रेंज पे अगर कहीं रेजिस्टेंस नज़र आ रहा है, रेजिस्टेंस तो पैंतीस हज़ार पे ही नज़र आ रहा है। हालांकि यहाँ पे भी आप एक चीज़ देखो, कल भी मैंने एक चीज़ बोली थी कि साठ रुपए की जो राइटिंग थी, जो साठ रुपए की राइटिंग रिटेलर ने की थी, वो आप देख सकते हो कि उसको कितनी भारी पड़ी। ये मैंने स्पेशली कल पॉइंट आउट भी किया था। आप ये देखिए तैंतीस हज़ार पे पाँच सौ सत्रह रुपये आज ही बढ़े हैं, सिर्फ दो सौ रुपये की राइटिंग उसको भारी पड़ी। आप ये देखिए दो सौ चौहत्तर रुपये, ये साठ रुपये की राइटिंग का हाल था। और यहाँ पे आप देखिए चौंतीस हज़ार पे, ये दस रुपये की राइटिंग का हाल था, जिसमें से सेवेंटी एट रुपीज़ आज बढ़े हैं। तो लेकिन वो आज भी रुकता हुआ नज़र नहीं आया। रिटेलर और प्रॉस आज भी राइटिंग करके गए हैं और उन्होंने क्या किया, यहाँ पे तो बड़े प्लेयर्स ने अपनी मुनाफा बांध लिया और वो भी आगे की तरफ खिसकते हुए नज़र आए। अब आगे आप देखिए कि राइटिंग कहाँ तक हुई है। जहाँ तक नज़र मारोगे, इवन चार रुपये में क्या लेके जाएंगे मुझे आज तक समझ नहीं आया। चार रुपये राइटर को क्या बोलेंगे, लेकिन वो चार रुपये में भी राइटिंग करते हुए नजर आए, वो चौदह रुपये में भी राइटिंग करते हुए नजर आए और बारह हज़ार कंट्रैक्ट बेच के गए यहाँ पे। तो कल के लिए क्या चौंतीस हज़ार रेजिस्टेंस है?
हालांकि यहाँ पैंतीस हज़ार पाँच सौ सत्ताईस कंट्रैक्ट हैं, लेकिन अगर यहाँ पे फिर एक बार गैप अप अगर आपको बैंक निफ्टी में देखने को मिलेगा तो यहाँ पे आप देखोगे फिर से एक पहाड़ खड़ा हो जाएगा। चार सौ छब्बीस रुपये वाला प्रीमियम आपका वही अस्सी सौ में आ जाएगा। फिर आपको बैंक निफ्टी कहीं ना कहीं चौंतीस पाँच सौ की तरफ जाती हुई नज़र आएगी, क्योंकि यहाँ पे आप देखो कि इतना कॉन्फिडेंस राइटर्स को नहीं आया। यहाँ पे भी वो अपने कंट्रैक्ट हल्के से ही कवर करते हुए नजर आए। तो ये चौंतीस पाँच सौ शायद इस लेवल से मार्केट को कहीं ना कहीं इस पुट को भी बड़े प्लेयर्स जो है वो खाने की कोशिश करें। तो कहीं ना कहीं रेंज वो क्या रह सकती है, चौंतीस पाँच सौ से लेके थर्टी थ्री थाउजेंड तक की रह सकती है। तैंतीस हज़ार को काटना थोड़ा सा डिफिकल्ट होगा। दिन में आपको नज़र रखनी पड़ेगी एक चौंतीस हज़ार की पुट पे और एक तैंतीस हज़ार पाँच सौ की पुट पे कि क्या ये वाली पुट या ये वाली पुट, इनमें से इन तीनों की स्ट्राइक में से कौन सी हीरो बनती है, ये आपको नज़र रखने पड़ेंगे। मुझे ये लग रहा है कि शायद चौंतीस पाँच सौ इस पुट पे बड़े प्लेयर्स की नज़र हो, वो इसको या चौंतीस हज़ार इस पुट के साथ कल गेम खेलने की कोशिश कर सकते हैं। अगर चौंतीस हज़ार के ऊपर मार्केट निकलती है, चौंतीस एक सौ के ऊपर सस्टेन करती है, तो कहीं ना कहीं ये चौंतीस पाँच सौ की तरफ जाने की कोशिश करेगी, यहाँ पे जाके रुकने की कोशिश करेगी। और फिर ये पुट जो सस्ते में उठा के एक सौ बीस, तीस, चालीस, पचास जो भी बड़े प्लेयर्स की नज़र में इसकी दाम लगेगा, उस रेट से उठा के यहाँ से मार्केट को ये नीचे पुश करने की कोशिश करें ताकि इस पुट में वो मुनाफा कमा सकें। और लेके कहाँ तक जा सकते हैं, फिर रेंज बड़ी छोटी हो जाएगी। उसका रीज़न सिर्फ एक ही है कि आपके पास चौंतीस हज़ार और तैंतीस हज़ार पाँच सौ पे यहाँ पे कल अच्छा खासा जो है एडिशन हो जाएगा। और कहीं अगर आप एडिशन काल की तरफ देखो, क्या पता रिटेलर्स काल की तरफ पहाड़ बना के बैठ जाएं, तो फिर आपको जो है मार्केट नीचे की तरफ जाती हुई नज़र आएगी। सारा डिपेंड करता है कि गैप अप होती है, गैप डाउन होती है, गैप डाउन होती है एक बार के लिए तो आपको एक काम करना होगा जो मैं भी एक्सपेक्ट कर रहा था, चौंतीस पाँच सौ की तरफ एक बार मिलती है तो हम एक बार काल खरीद के चलेंगे। मुझे ये लग रहा है कि जितनी आ, मैं पुट राइटिंग हुए देख रहा हूँ प्रॉस की, मुझे लग रहा है कि वो कोशिश करेंगे आ, सभी पुट्स को जीरो करने की, और जो नज़र है वो चौंतीस हज़ार पे सॉरी तैंतीस हज़ार पाँच सौ पे अच्छी सप्लाई दे के गए हैं, वो तैंतीस छः सौ पे दे के गए हैं, सात सौ, आठ सौ, नौ सौ, चौंतीस, इन लेवल्स पे तो वो अच्छी खासी सप्लाई दे के गए हैं। तो इन लेवल्स पे उसकी नज़र होगी कि इन पुट्स को वो जीरो कर सकें। अब एक चीज़ का यहाँ पे और नज़र रखनी पड़ेगी जो कल के डाटा के हिसाब से इंपॉर्टेंट है, वो ये है कि चौंतीस हज़ार की काल पे कैसे एडिशन होता है, यहाँ पे एडिशन होता है या अनवाइंडिंग होती है। आज आपने देखा दिन भर थर्टी थ्री थाउजेंड पे पहले अनवाइंडिंग नहीं हो रही थी, मैं लिख भी रहा था, लेकिन बाद में इस लेवल पे अनवाइंडिंग हो गई और अच्छी खासी अनवाइंडिंग हुई।
वही हाल तैंतीस पाँच सौ के लेवल पे भी है, यहाँ पे भी अनवाइंडिंग हुई और तैंतीस छः सौ के लेवल पे भी अनवाइंडिंग हुई। इसका मतलब जो भी बड़े प्लेयर्स जो कॉल होल्ड कर रहे थे उन्होंने यहाँ पे मुनाफा बांधना ज़रूरी समझा। पुट्स काफ़ी सस्ती हो गई हैं, तो कल पुट्स का दिन हो सकता है। आप देखिए ये पैंसठ रुपये में पुट है, अगर इसको सस्ता किया जाए या तैंतीस पाँच सौ की पुट को सस्ता किया जाए, चौंतीस पाँच सौ की पुट को सस्ता किया जाए। फिलहाल अभी मुझे कुछ भी समझ नहीं आ रहा, मुझे सिर्फ एक ही चीज़ समझ में आ रही है, चौंतीस हज़ार का लेवल और चौंतीस पाँच सौ का लेवल, ये दो लेवल हैं जिन पुट से कल जो है बड़े प्लेयर्स होली खेलने की कोशिश करें। तो आपकी इन दो लेवल्स पे नज़र होनी चाहिए ट्रेडिंग आवर्स के दौरान। जैसा डाटा फॉर्म होगा वैसे आप ट्रेड लेने की कोशिश करना। गैप डाउन मिलता है तो एक बार के लिए कॉल लेना, आपको उसमें मुनाफा मिल सकता है। और अगर 300 पॉइंट का गैप डाउन हो गया, 200 से 300 पॉइंट का, फिर कॉल मत ट्राई करना। फिर ऐसा हो सकता है कि रिटेलर को गैप डाउन नज़र आए और वो कॉल में बैठने की कोशिश करे, और जब यहाँ कॉल में पहाड़ खड़ा हो जाए तो बैंक निफ्टी आपकी यहाँ पे आ जाए। तो ये तो था बैंक निफ्टी का एनालिसिस। अब निफ्टी पे चलते हैं। हाल निफ्टी का भी कुछ ऐसा ही है, चौदह आठ सौ चौंसठ के लेवल पे क्लोजिंग हुई है। यहाँ पे अंडरलाइन तो दिख नहीं रहा, पिक्चर यहाँ पे भी सेम बनी थी आज, तो चौदह आठ सौ पे चल के देखते हैं। डाटा को यहाँ पे भी देख के डर ही लग रहा है। हालांकि यहाँ पे सारी काल में जो है कवरिंग होती हुई नज़र आई है अप टू चौदह नौ सौ के लेवल पे। मतलब आप देखिए कि राइटर्स में यहाँ पे 900 के लेवल में भी कॉन्फिडेंस की कमी नज़र आई है। वो चौदह नौ सौ में भी उसने अपनी पोजीशन कवर करनी मुनासिब समझा। यहाँ पे उसको प्रीमियम मिल रहा था, उसको लगा कि कल कहीं इसके ऊपर ना चली जाए, और स्वाभाविक भी है। आप यहाँ पे देखिए, हालांकि चौदह आठ सौ के ऊपर की क्लोजिंग नहीं बनती, जी हाँ चौदह आठ सौ, लेकिन यहाँ पे क्या था, चौबीस हज़ार कंट्रैक्ट आज ही जुड़े, जिसमें से यहाँ पे अनवाइंडिंग हो गई। चौदह नौ सौ पे पंद्रह हज़ार पाँच सौ में से बारह हज़ार, मतलब तीन हज़ार कंट्रैक्ट यहाँ थे, जिसमें से साढ़े बारह हज़ार आज ही जुड़े। तो आप देख सकते हैं रिटेलर ने अपने पैरों पे खुद कुल्हाड़ी मारी है। गेम बड़ी अच्छी थी, लेकिन वो बड़े प्लेयर्स की गेम में अच्छा खासा ट्रैप हो चुका। अब यहाँ से लेके चौदह आठ सौ से लेके पंद्रह हज़ार तक आप एक बार फिगर को ऐड कर लो, ये तकरीबन एक करोड़ से ज़्यादा शेयर बनते हैं। और कहीं कहीं यहाँ पे गैप अप हो जाए निफ्टी में, वो एक करोड़ शेयर जब कवरिंग के लिए आएंगे वो मार्केट को कहाँ तक पुश कर सकते हैं, ये आप खुद भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं। पंद्रह हज़ार की काल पे पुट पे दो हज़ार कंट्रैक्ट जुड़े हैं, जहाँ बीस हज़ार कंट्रैक्ट थे। नौ सौ पे तकरीबन 12,580 जुड़े हैं। तो इसके ऊपर अगर गैप अप हो गया तो यहाँ पे आप देखोगे फिर फर्दर यहाँ पे पुट लेने वालों की लाइन लग जाएगी। फिर उसके बाद चौदह नौ सौ पचास, फिर पंद्रह हज़ार, और ये तीन लेवल पे जो है जैसे ही पुट पे एडिशन अच्छी खासी हुई तो आपको ये जो फिगर है इस फिगर से डर के रहना पड़ेगा, क्योंकि अगर ये क्रॉस हुआ तो फिर पंद्रह एक सौ तक भी मार्केट को ले जाने से कोई भी नहीं रोक सकता। तो सारा डिपेंड करता है कल मार्केट की ओपनिंग कैसे होती है। आठ सौ चौंसठ तो आज इसने दिखा दिया, वहीं पे इसने क्लोजिंग भी कर दी। तो जो कल की रेंज रह सकती है, लेकिन रेंज बड़ी रह सकती है। अगर यहाँ पे कभी 900 या 920 या 940 क्रॉस करने में कामयाब नहीं हुई और नीचे की तरफ आई, यहाँ पे कॉल्स में एडिशन अच्छा खासा हो गया 900 के लेवल पे, या जी हाँ अभी तो फ़िलहाल 900 के लेवल पे ही है। अगर कॉल्स में 900 के लेवल पे अच्छा खासा एडिशन हो जाता है तो फिर मार्केट जो है शायद नीचे की तरफ जो है आने की कोशिश करे और कभी पुट में अनवाइंडिंग हो जाए यहाँ पे और यहाँ पे अनवाइंडिंग हो जाए थोड़ी सी, तो फिर आपको जो है जैसे ही 800 टूटेगा, 780 का लेवल अगर टूटा एक बार, तो आपको ये 700 और 650 की तरफ आते हुए नज़र आ सकती है। सब डिपेंड करता है लाइव मार्केट पे डाटा कैसे फॉर्म होता है। जो तीन दिनों से हम मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे को देख रहे हैं, क्या वो थर्सडे को भी रिपीट होगा? मैं फ़िलहाल अभी कह नहीं सकता, लेकिन डाटा बैलेंस है, उस बैलेंस डाटा में आपको जो है अपनी पोजीशन ध्यान से बना के चलनी है। तो मेरी आप सभी को सजेशन है, थोड़ा सा खुलते ही मार्केट में वेट कर लेना दस एक बजे तक, जैसे पोजीशन बने, अगर पुट में ज़्यादा पोजीशन हुई तो फिर आप जो है ऊपर की तरफ मूव देखते जाओगे, देखते जाओगे, देखते जाओगे, और आफ्टरनून में कोई करेक्शन आए तो उसकी मैं गारंटी नहीं दे सकता। हालांकि जो प्लेयर्स हैं उनकी कोशिश ही होगी। इस राइटिंग को देख के मेरे को थोड़ी सी हंसी भी आ रही है। एक रुपये की जो है काल बेची गई है पंद्रह तीन सौ की, एक रुपया सत्तर पैसे पे पंद्रह दो सौ की बेची गई है, पंद्रह एक सौ पे चार रुपये पे काल बेची गई है। क्या सोच के बेची गई है, क्या सोच के राइटर्स ने ये काम किया, अभी इस चीज़ के बारे में कुछ भी टिप्पणी नहीं करना चाहता। यही बात मैं आपको बोल रहा था कि वीक है जो बड़े प्लेयर्स के साथ है, एक्सपायरी वीक है, एक्सपायरी वीक में कुछ भी हो सकता है। तो आपने देखा जहां से मार्केट शुरू हुई थी वहां पे आके बैठ गई मंथली मूव में, और निफ्टी और बैंकनिफ्टी दोनों की कॉल्स ने अच्छा खासा जो है प्रीमियम कमांड कर लिया है। इसी के साथ दोस्तों वीडियो ख़त्म करने की इजाज़त चाहता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि इस एनालिसिस के बेसिस पे कल आपको कुछ मुनाफा देखने को मिले। नमस्कार, जय हिंद।